CBI ने कोट में सुनवाई के दौरान केजिवाल पर कई आरोप लगाए हैं जाच जिंसी ने दावा किया कि केजवाल ने नई शराब नीती में गिजाले का सारा दोश्रनी सिसोधिया पर मढ़ दिया है CBI के मताबे केजवाल ने कहा कि नई नीती का आईडिया सिसोधिया का ही था उनका नहीं था पोट में सुनवाई के दौरान CBI ने ये दावे किये हैं निजी करण का आईडिया सिसोधिया का था यानि कि प्राइविटाइजेशन को लागू किया जाए ये सिसोधिया ने आइडिया दिया, अर्विन केजवाल ने नहीं दिया, केजवाल पर CBI के ये गंभीर आरोप है, ये बात CBI ने कॉट में कही है, रासत में लेकर केजवाल से पूछता जरूरी है, CBI फांच दिन की रिमान मांग रही है, जिसको लेकर कॉट अपना फैसला द करते हुए, अगर पूरे तोर पर ये मान भी लिया जाया और जैसरे से CBI भी कह रही है, कि आइडिया जो है, वो बनी सिसोधिया का था, अर्विन केजवाल का नहीं था, लेकिन दस्तावेज और सबूत क्या कह रहे हैं, वो भी यही दावा कर रहे हैं या फिर वो केजवाल के दावे से उलट है, देखे, पहले भी एक बार अर्विन केजरिवाल से CBI 16 माच 2023 को पूश्टाच कर चुकी है निया, तस्वीरे भी हम आपको जरूर दिखाते रहे हैं कि देखे, जब से CBI ने अर्विन केजरिवाल को गिरफ्तार किया है, CBI मुख्याले के बाहर किस तर का कोई विरोध प्रदरसन करने की यहाँ पर कोशिश करता है, तो वाटर कैनन भी यहाँ पर तैनाद किया गया है, अब बात किया जाता है सबूतों का, तो देखे, सबसे पहले जो CBI के CBI ने भायार दज की थी 17 अगस 2022 को, उसके बाद मनी सिसोधिया के तदकालीन, जो सेक जिंदर जैन मौझूद थे और बयान की कौपी भी आज तक के पास मौझूद है नहा, जिसमें बकायदा जो C. अर्विन जिन्होंने 7 दिसंबर को यह अपना बयान CBI के सामने दज कराया था, उन्होंने साब साब कहा था कि मार्च 2020 में उन्हें मनी सिसोधिया ने एक ड्रा जाया गया था उनको, और वहाँ पर फिर जो अपकारी निती में जो 6% से 12% करने की बात गई गई थी, और वहाँ पर अर्विन केजरिवाल मौझूद थे, इस बयान की कौपी को E.डी ने भी अपनी चार्शिट में इस्तमाल किया था, तो मनी सिसोधिया के जो तकालीन सेक अर्विन केजरिवाल को गिरफतार कर लिया था, अब आज जो कोट में कई गंभीर आरोप लगाए है, CBI ने कि सारा आरोप मनी सिसोधिया पर मर रहे हैं, अर्विन केजरिवाल इसको ऐसे भी समझा जा सकता है, कि CBI ये कहना चारी होगी, कि जाच में सही सही बात अर्विन केजरिवाल नहीं बता रहे है, जाच में वो गुमरा कर रहे है, क्योंकि टिहार जेल में भी अर्विन केजरिवाल से CBI की टीम ने कल पूछताज की थी, तकरिवन डेल गंटे और आज उनको गिरफतार किया गया है, तो सीधे सीधे CBI का ये कहना आप समझ सकते हैं, कि के जवाब पे वो गुमरा कर रहे हैं, इस वज़े से CBI को कहना पड़ा कि उनको कष्टडी मिलेना पड़ेगा, इसलिए उनको फॉर्मली आज अरेस्ट किया गया है, पास दिन की कष्टडी मांगी गई है, देखना होगा कि कितने दिन की कष्टडी और मिलती है, लेकिन CBI के इस मुख्याले में, जहां पर भारी भरकम दिली पुलिस के तैनाती है, कई अधिकारी रैंक के जो सीनियर अपसर है, उनकी गारिया यहाँ को दिखाई दे रही होंगी, यहाँ पर बेरिकेटिंग कर दी गई है, जाहिर सी बात है, जब कष्डी में CBI लेगी, तो सबसे कैसे बयान है, CBI के पास, खास्तोर से मनीशी सोधिया के ततकालिन, जो सेकरेटरी थे, C. अर्विन का बयान, वो काफी था, CBI को, अर्विन के जिरवाल को CBI के रडार पर लाने के लिए, नहाँ संजे, सिर्फ अपने आपको बचाने के लिए, या फिर प्रोटेक्ट करने के लिए, मनीशी सोधिया का नाम, अर्विन केजिवाल दुवारा लिया जा रहा है, या फिर वो जांच को गुम्रा कर रहे हैं, या फिर उनके दावे में वाकई दम है? ये बिल्कुल सोची समझी, रणनीती के तहत हो रहा है, और मुझे पूरा यकिन है कि अपने जो गानूनी सलाकार हैं, सिनियर एडोकेट्स हैं, उनकी सलाह पर ही ये सारी चीज़ें की जा रही होंगी, और सिबिया का ये कहना है कि वो चीज़ों का साफ साफ हाया नाम जव जवाब नहीं दे रहे हैं, और उन्हें गुमरा कर रहे हैं, जाच को गुमरा करने की कोशिश की जा रही है, ताकि इसका भविश्य में आगे फाइदा उठाया जा सके, और चीज़ों को फिर दूसरा एंगल दिया जा सके, लेकिन वहीं अर्विन केजरिवाल के वकील विक जाओ के लिए या अपने उसमें चुप रहने का भी अधिकार है, कोई जरूरी नहीं है कि सारी चीज़ों के जवाब दिये जाएं और वो ही जवाब दिये जाएं जो सी बियाई सुनना चाहती है, उन्होंने का अदालत को इसमें रिमांड नोट में देखना पड़ेगा, क बिलहाल पांच दिनों की सी बियाई रिमांड के लिए सी बियाई ने अदालत से अरजी लगाई है, अब ये देखना दिल्चस्थ होगा कि दोनों तरफ की दलीलें, सी बियाई अपनी दलील रख चुकी है, अर्वीन केजरिवाल की तरफ से अब उसमें जवाब दिया जा सी बियाई की दलीलों का है, तो अब मुझे लग रहा है कि समय नजजदीक आ रहा है इस निरने का कि केजरिवाल कितने दिनों की सी बियाई रिमांड पर भेजे जाएंगे, भेजे भी जाएंगे या नहीं और भेजे जाएंगे, तो कितने की सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब आइड़ी लेकिन क्या विए अर्भिन के जिवाल जिसने पूरे प्रोपोजल को मंजूरी दी तो यह तो फैक्ट है ना इसको टो डिनाई मी किया जा सकता है बिल्कुल इसको डिनाई नहीं किया जा सकता और इसमें का गया कि कैबिनेट का के मुख्या मुख्यमंतरी होते हैं और उसके लिए भले वो कोई विभाग अपने पास ना लें लेकिन कैबिनेट का मुख्यमंतरी होते हैं और मुख्यमंतरी को सारी चीजों के जानकारी होती है मुख्यमंत्री को तमान सीजों की जानकारी थी और सीबियाई ने तो यहां तक का है कि मुख्यमंत्री को के सहमती देने के बाद चार्टर्ड विमान से मगुंटा रेड़ी और इस मामले में दो अभियुक्त जो बाद में सरकारी गवाबी कुछ लोग बने उन सारे लोगों को यहां पर लेके आया गया चार्टर्ड विमान से क्योंकि उसमें कोई विमान सेबा नहीं चल रही थी कोविड के समय पूरा लॉक था तो उस लॉक डाउन के दौरान इतनी क्या हड़ बड़ी थी कि जिसमें चार्टर्ड विमान से इनको लेके आया गया और यहां पर बात कराई गई और वहां पर विजय नायर भी उसमें मौझूद थे और यह तमाम लोग इसमें जो मगुंटा रेड़ी है बुची बाबू है यह सारे लोग यहां मौझूद थे और जहां पर जी ओ एम ने अपनी सिफारिशें उपराज पाल कारियाले को भेजी थी उपराज पाल कारियाले ने कहा कि यह जी ओम की सिफारिशें में साथ संशोधन सुझायते साथ सवाल किये थे उस पर लेकिन उन सवालों पर G.O.M. में कोई चर्चा नहीं हुई और ये कहा गया कि सारे C.B.I. ने ये कहा है अपनी रिमान नोट में कि ये सारे लोग इतनी हडबडी में थे इस नीती को लाने के लिए इसे लागू करने के लिए कि इन्होंने उस पर चर्चा करना मुनासिब नहीं समझा जिस नीती के बारे में ये सारे लोग हैदराबाद से चार्टर्ड विमान से आ रहे हैं उसको इतना important माना जा रहा है तो G.O.M. उस पर क्यों नहीं बैठी चर्चा क्यों नहीं हो